पेट की जो भूख है और परिवार की जो भूख की तड़फ है, उससे बड़ा और कोई ये नहीं होना है। अगर HEC को अगर इस प्रकार से अगर छोड़ दिया जाए, उसको मरने की स्थिति पे छोड़ दिया जाए, तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बाकी का बाकी का क्या होगा। कि इन्होंने 700 एकड़ ज़मीन को बेचा, किस नाम से बेचा? कि मजदूरों का मैं भुगतान करूंगा और जो ज़रूरी जो खर्च होंगे उनको HEC के हित में करूंगा। लेकिन आज तक उस पैसे का कोई हिसाब किताब नहीं है, बंदर बांट कर।
बकाया वेतन भुगतान की मांग को लेकर HEC कर्मियों का आंदोलन लगातार जारी है। आज पैंतीसवां दिन है। इस वक्त हमारे साथ HEC बचाओ संघर्ष समिति के संयोजक और खिजरी विधायक राजेश कच्छप हैं। हम उनसे बातचीत करते हैं और उनसे जानते हैं कि आंदोलन की आगे की रणनीति क्या है और अब तक जो आंदोलन चला है उसमें क्या हासिल हुआ।
देखिए, अगर रणनीति के बारे में अगर बोलूँ तो मरता क्या नहीं करता। अपना प्राण बचाने के लिए जो करना पड़े, HEC के मजदूर और HEC वासियों के साथ में इसको मैदान में उतर रहे हैं। हम लोग मानते हैं कि कोविड काल है, लेकिन पेट की जो भूख है और परिवार की जो भूख की तड़फ है, उससे बड़ा और कोई ये नहीं होना है। आज देखिए, सर्वप्रथम HEC प्रबंधन क्या लाभ है और क्या नुकसान है उसको मैं नहीं देखता, लेकिन पैंतीसवां दिन है, पैंतीसवां दिन है आज हड़ताल पे है मजदूर। नौवां महीना है कि आज लोगों को वेतन नहीं मिला है। आप एक अनुमान लगा लें कि अगर कोई मजदूर भी है, अगर उसको साप्ताहिक पेमेंट ना किया जाए, या जो हमारे सरकारी एम्प्लॉय है, कोई भी एम्प्लॉय को अगर मंथली उनको पेमेंट नहीं किया जाए, उनका दवा दारू, उनका बाल बच्चों का फीस, उनका भोजन पानी, नाश्ता पानी, कपड़ा लता और घर की अन्य ज़रूरतें कैसे पूरा कर रहे होंगे ये लोग। ये इसको सोच करके ही अगर जो जागरूक व्यक्ति होगा उनका रोआ सिहर जाएगा। लेकिन HEC प्रबंधन और वाह रे मोदी शासन, HEC प्रबंधन भी उनके कानों तक जू नहीं रेंग रहा। नौ महीना में आज वो कहता है कि हम आधा महीना एक महीना का पेमेंट देंगे, तो कुछ तो शर्म करिए, कुछ तो शर्म करिए कि बोलने से पहले कुछ तो सोचिए। आपके पास में क्या है, आपको वेतन मिल रहा है, मजदूरों के के बारे आपको कुछ नहीं सोच रहे। आज के तारीख में देखिए, सर्वप्रथम जिस टाइम में नीति आयोग में ये मामला गया, उसी टाइम में इस मामले को दरकिनार किया गया था, शंका जाहिर किया जा रहा था। देखिए, सबसे बड़ा बात है कि यहाँ ये गार्जियन विहीन HEC हो गया है। दो वर्ष हो गए हैं, इसमें आपको सीएमडी नहीं है। किनके देखरेख में ये तीनों मैनेजमेंट के जो तीन जो ये कड़ी हैं, तीनों का अलग अलग अपना राग है, तीनों का अपना अपना बयान है, तीनों अपने अपने तारीख, अपने अपने तरीका से यूनियन और वर्कर को पुलिस कर रहे हैं कि आप काम पे लौट आओ।
एक सवाल है, जब पिछला पिछली बैठक हुई थी जहां इस समिति का गठन किया गया, वहां पर आपने ये कहा था कि मुख्यमंत्री से भी मामले में हस्तक्षेप करने को कहा जाएगा, बाकी जो राजनीतिक पार्टियां हैं उन्हें भी कहा जाएगा कि मजदूरों के हित में एक साथ आएं। उस दिशा में कोई पहल हो पाई, कोई बातचीत हो पाई है?
देखिए, आज का कार्यक्रम था, आज का कार्यक्रम था माननीय महामहिम jharkhand सरकार से अपने दुखड़ा को लेकर के और HEC का ज्ञापन सौंपने और HEC के बारे में बात करने का ये था, लेकिन ये कोविड प्रोटोकॉल में वो महामहिम से हम लोगों को समय नहीं मुहैया हो पाया। माननीय मुख्यमंत्री जी से भी बात थी कि माननीय मुख्यमंत्री जी से भी मिलके, हालांकि आज का माननीय मुख्यमंत्री जी का प्रोग्राम नहीं था, लेकिन आजकल में बहुत जल्दी माननीय व्यक्तिगत तौर से मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी से आग्रह किया है कि इसमें कुछ रास्ता निकाला जाए, हस्तक्षेप किया जाए और केंद्र पे दबाव बनाया जाए कि HEC सिर्फ राज्य का नहीं देश का संपत्ति है, ये मदर प्लांट है, इन्होंने कई कारखानों को जन्म दिया है। अगर HEC को अगर इस प्रकार से अगर छोड़ दिया जाए, उसको मरने की स्थिति पे छोड़ दिया जाए, तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बाकी का बाकी का क्या होगा। आज आज के तारीख में आज के तारीख में स्थिति ये है कि सेंट्रल ना उद्योग मंत्रालय बात करने को तैयार है, ना फिर अन्य कोई विभाग बात करने को तैयार है। तो उस परिस्थिति में एक प्रयास किया जा रहा है, उस परिस्थिति में प्रयास किया। देखिए, पिछला दफ़ा ही इन्होंने 700 एकड़ ज़मीन को बेचा। किस नाम से बेचा? कि मजदूरों का मैं भुगतान करूंगा और जो ज़रूरी जो खर्च होंगे उनको HEC के हित में करूंगा। लेकिन आज तक उस पैसे का कोई हिसाब किताब नहीं है, बंदर बांट कर। तो ये लोग यहाँ पे लूटने के लिए नहीं, इनको बैठने नहीं छोड़ा जा सकता है। आज के तारीख में HEC के ये जो तीन प्रबंधन जो बैठे हुए हैं, इनको अपने गिरेबान में झांक करके देखना चाहिए। और मुझे लगता है कि ये लोग मैनेजमेंट जो है इनका एकदम धराशायी हो चुका है। आग्रह ये किया जा रहा है, राज्य सरकार से भी आग्रह किया जा रहा है, माननीय मुख्यमंत्री जी से बात हुई है।
सवाल है कि मुख्यमंत्री से जो आपकी बातचीत हुई है, उनकी तरफ से क्या प्रतिक्रिया है, उन्होंने किस तरह से लिया इस मामले?
देखिए देखिए माननीय मुख्यमंत्री जी भी चिंतित हैं कि नौ महीना का पेमेंट, लेकिन नौ महीना का पेमेंट ये बहुत बड़ा समय होता है, इसीलिए वो तैयार भी हुए हैं बात करने के लिए, मजदूरों के साथ में बात करने के लिए। एक समय निश्चित करा करके बात करके देखते हैं कि क्या बात होती है, क्या रास्ता निकलता है। लेकिन उम्मीद ये किया जा रहा है कि माननीय मुख्यमंत्री जी पहल करें ताकि मजदूरों को उनका वेतन और HEC को बचाया जा सके। देखिए, एक चीज़ बाकी और और किन्हीं से उम्मीद नहीं किया जा सकता है। महामहिम से आज प्रयास किया, थोड़ा उम्मीद का रास्ता था, लेकिन कोविड गाइडलाइन को लेकर के आज वो नहीं। सांसद यहाँ के जो हैं, जितने भी सांसद हैं, चौदह सांसद, सब राज्य विरोधी लोग हैं, सारे लोग jharkhand विरोधी लोग हैं, सारे लोग jharkhand के हित में किसी भी प्रकार का ये लोग नहीं सोचते हैं। अगर थोड़ा भी अगर इनको चिंता होता jharkhand के बारे में, आपका राजधानी का तिलक है HEC, ये आपका सर का तिलक है, कम से कम कुछ तो बात करते, कुछ तो अपनी बातों को। क्या वहाँ कैबिनेट में कभी अपने स्टेट के बारे में इन लोगों ने बात रखने का प्रयास किया? इन लोगों के पास में कोई बात करने का जगह ही नहीं है। ये लोग लहर में जीतने वाले लोग हैं, जनप्रतिनिधि भाजपा के लोग। ये लोग किसी प्रकार मोदी जी का जो ठग रणनीति रहा था उसमें जीते, राज्य की जनता के प्रति इन लोगों को कोई देखिए देखिए सांसद हैं।
तो जो चौदह विधायक हैं विधायक जी, चौदह सांसद हैं, उसमें बीजेपी के अलावा jharkhand मुक्ति मोर्चा के भी हैं। उन लोगों से एक विजय हांसदा है, राजमहल क्षेत्र से आते हैं, लेकिन वो चूंकि jharkhand का प्रतिनिधित्व करते हैं वहाँ पर लोकसभा में, गीती को गीता कोड़ा भी जी, उन लोगों से क्या बातचीत हुई है?
गीता कोड़ा जी भी हैं। देखिए, गीता कोड़ा जी ने प्रयास किया था इस बार का सत्र में भी, उन्होंने पहला सांसद है जो अपनी बातों को HEC को लेकर के रखने का काम किया, बाकी किसी ने भी रखने का काम नहीं किया। कम से कम गीता कोड़ा जी का मैं धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने कम से कम HEC के मामले पे पुरजोर तरीके से मैंने उनका दे, देखा कि उन्होंने प्रयास किया है। बाकी बाकी और किसी को नहीं देखा गया कि इस मामले पे किसी भी प्रकार का लोकल यहाँ के जो हमारे स्थानीय सांसद हैं उनको भी नहीं सुना गया, jharkhand के जो हमारे मंत्री हैं आदरणीय अर्जुन मुंडा जी, उनको भी नहीं सुना गया। आज के तारीख में प्रतिपक्ष का हमारा नेता बाबूलाल मरांडी जी, उनके मुख से भी HEC के बारे में किसी प्रकार का कोई सुगबुगाहट नहीं है। अभी हाल के दिनों में उन्हीं का सांसद है महेश पोद्दार जी, राज्यसभा सांसद, उन्होंने क्या कहा, कितनी शर्मनाक बात करते हैं ये लोग कि अपील करते हैं मजदूरों से कि आप काम पे रहिए, कोई निवेशक आएगा तो उसको चलता हुआ कारखाना मिल जाएगा। अरे कुछ तो शर्म करिए, कुछ तो शर्म करिए। ये HEC, HEC है तब आप थे यहाँ पे, HEC नहीं रहता आप भी नहीं रहते।
एक सवाल और है कि HEC प्रबंधन के बारे में जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं, वो लोग ये कह रहे हैं कि कुछ माल जो है वो लगभग बनकर तैयार है, अगर श्रमिक काम पर लौटते हैं, चूँकि इतने सालों का साथ है, तो वो माल डिस्पैच हो जाएगा और फिर उससे जो पेमेंट आएगा हम पेमेंट कर पाएंगे। आप इस बात से कितने सहमत हैं?
देखिए, पाँच छः दिन का काम है, पाँच छः वो लोग चाह रहे हैं कि भाई उनका जो वर्क ऑर्डर है वो निकल जाए, किसी प्रकार से जो खाली जो कंप्लीट नहीं हुआ है वो माल उनका निकल जाए, चार पाँच दिन का काम बचा हुआ है वो निकल जाए, उसके बाद ये लोग अपना हाथ खड़ा कर देंगे। अगर इनको उतना ही चिंता होता तो शुरुआत में ही जाते, शुरुआत में लड़ाई लड़ते, शुरुआत में जा करके वहाँ पे सेंट्रल मिनिस्ट्री में बैठ करके बैठ करके उद्योग मंत्रालय बैठ करके प्रयास करते कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी के कार्यालय में उनसे डायरेक्ट मिलने का प्रयास करते, लेकिन इन लोगों ने कभी प्रयास नहीं किया।
इन लोगों ने तो यहाँ तक कि jharkhand के चीफ सेक्रेटरी तक भी इन लोगों ने मुझे लगता है कि कभी बात नहीं किया होगा। अगर कम से कम विभागीय स्तर पे भी आप जा सकते थे, बात करते, बात करके उसके आधार से भी आप वहाँ पे सेंट्रल मिनिस्ट्री में बात कर सकते थे। लेकिन कहीं भी, कहीं भी इन लोगों, इन लोग की मानसिकता हो गई है कि सारे देश को प्राइवेट सेक्टर की ओर ढकेलने का, और इनका मन भी है कि HEC को भी बंद करा करके इनको प्राइवेट हाथों में देने का।
थैंक यू पूरी बातचीत की। तो इस तरह से अभी राजेश कच्छप बता रहे थे कि रणनीति आगे यही है कि मुख्यमंत्री से एक और वार्ता की जाएगी, राज्यपाल से दोबारा मुलाकात करने की, अ, के लिए एक, एक समय लिया जाएगा। और फिलहाल जो स्थिति यही है कि HEC प्रबंधन कह रहा है कि उसके पास पेमेंट करने के लिए फंड ही नहीं है, वो एक महीने का अधिक से अधिक पेमेंट कर सकता है। वहीं मजदूरों की मांग है कि आठ महीने के बकाये में से कम से कम दो महीने का भुगतान कर दिया जाए। सहयोगी ऋषभ के साथ मैं सूरज, The Followup ranchi।
The follow-up.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.